ग्यानवन्थन में आप सभी का हार्दिक विनंदन करते हैं मैं हूँ सुबोध और दोस्तो आज के अपने इस वीडियो में हम अपने दो सब्सक्राइबर की डिमांड को एक साथ पूरा कर रहे हैं दोस्तो हमारे सब्सक्राइबर एरिक एडविन जी और जेठा रामपरिहार जी दोनों ने भागवत पुरान में बरनित जर भरत की कथा सुनने की डिमांड की थी तो चली दोस्तो आज के अपने इस वीडियो में हम आपको बतलाते हैं स्रीमत भागवत में बरनित जर भरत जी की कथा के वारे में दोस्तो रिसब देव जी के सबसे जेष्ट पूत्र भरत जी थे वे बड़े ही भगवत भक्त थे इनी भरत के नाम से अपने देश का नाम भरत खंड पड़ा रिसब देव जी के पश्चात महराज भरत ने देश का सासन सम्हाला महराज भरत बहुत ही ज़्यादा ग्यानी थे वे अपने अपने कर्मों में लगी हुई प्रजा का अपने बाप दादों के समान स्वधर्म में स्थित रहते हुए अत्यंत वात्सल्य भाव से पालन करने लगे वे अने को यग्य करते और उस यग्य कर्म से होने वाले पुन्य रूप फल को यग्य पुरुष भगवान बासुदेव को अरपन कर देते थे इस प्रकार कर्म की सुध्धी से उनका अंतह करन सुध्ध हो गया वह उन्हें दिनों दिन बेग पूर्वक बढ़ने वाल संपत्ति को यह था योग्य अपने पुत्रों में बाठ दिया वह अपने सर्व संपत्ति संपन्न राज महल का विवेक पूरवक त्याग कर दिया दोस्तों यदि विशाई हमें छोड़ जाए तो असांती होती है किन्तु यदि हम स्वैम उन्हें छोड़ दे तो सांती उसी समय एक गर्विनी हिर्नी प्यास से अत्यंत ब्याकुल हो अकेले ही जल पीने के लिए नदी के तीर पर आई अभी वह जल पी ही रही थी कि पास ही गुजरते हुए सिह की भयंकर दहार सुनाई पड़ी प्रानों पर आबनी देखकर उसने जेवही नदी पार करने के लि जा पड़ी और मिर्त्य को प्राप्त हो गई नदी के प्रवाह में बहते बच्चे को देखकर भरत जी को अत्यंत धया आई वे उसे बचा कर उसे अपने आस्रम ले आए उस मिर्ग छोने से उनकी ममता उत्रोतर बढ़ती ही गई वे नित्य उसके खाने पीने का प्रवंध क और भागवत पूजा आधी आवस्य कृत्य एक एक करके छूटने लगे और अंत में सभी छूट गए वे सोचते कि वह मिर्ग उनके सरनागत हैं और वे ही उसके रच्चक हैं उठते बैठते टहलते ठहरते वह सोते समय भी उनका चित उस मिर्ग के स्नेह पास में बंधा रह दिन प्रते दिन उस नन्हे मिर्ग सावक में भरत जी की आसकती बढ़ती जा रही थी एक दिन वह बच्चा खेलता कूदता घने बन में चला गया और रात होने पर भी वापस ना आया भरत जी को चिंता होने लगी कि मेरे बच्चे का क्या हुआ होगा कब लोटेगा उस मिर मिर्ग छोने के पालन पोशन और लाड़ प्यार में ही लगे रहकर हुए अपने आत्म स्वरूप को भूल गये थे उसी समय भरत जी को पकड़ने के लिए प्रबल बेग सादिक कराल काल आया मिर्तिव किसी पर दया नहीं करती उस समय भी उनका चित उसी मिर्ग सावक में ल अगले जनम में राजा रहुगन बना पुर्व जनम में किये हुए तप वह भक्ति के फलसरूप भरत जी को मिर्ग योनी में भी अपना पिछला जन्म पूरुन रूप से स्मरन रहा वे जानते थे कि मिर्ग आसकती के कारण हुए मनुस्त्य से चौपाया बने घूम रहे है वे सोचते हैं अब उन्हें नई प्रारब्ध नहीं बनानी बस यही प्रारब्ध भोगनी हैं इस प्रकार मिर्ग बने हुए राजसी भरत के हिर्दय में जो बैराग्य भावना जागरित हुई उसे छिपाये रहकर उन्होंने अपनी माता मिर्गी को त्याग दिया और पु अरब्ध के कटने की बाट देखते रहे अंति में उन्होंने अपने सरीर का आधा भाग गंडिकी के जल में डुबोये रखकर उस मिर्ग सरीर को छोड़ दिया दोस्तो भरत जी परम संत थे अतह एक पवित्र ब्रहमन के घर उनका यह अंतिम जनम जड़ भरत के रूप में ह उन्हें पुरुव जनम का ज्यान था कि हिरन की माया में फशने के कारण उन्हें पसुदेह धारन करनी पड़ी थी अतहुए इस जनम में किसी से भी बोलते नहीं थे बोलने और खाने यह दोनों कारे करने वाली जीव पर यदि अंकुस लगा दिया जाए तो हमारे बहुत स के समान दिखाते भरत जी के पिता ने उन्हें पंडिताई पढ़ाई परंतु यह जान बुझकर मंत्रो चारन अच्छे धंग से नहीं करते थे क्यूंकि वे अपना ज्यान प्रसिद्ध नहीं करना चाहते थे माता पिता के सरीर त्यागने पर उनके भाई ने इन्हें लिखाने का आग्रह भी छोड़ दिया भरत जी को मान अपमान का कोई विचार ना था जब कोई उन्हें पागल मुर्ख कहते तब यह उसी के रूप में भासन करने लगते जड़ भरत के भाई उन्हें चावल की कनी खली भूसी घुने हुए उड़त तथा बरतनों में लग किसी कर्म बंधन में फशना नहीं चाहते थे भाई उनसे जो भी कारे करने को कहते उसका उल्टा ही करते खेत में मेड़ बनाने को कहते तो गड़ा बना देते खेत में रखवाली करने को कहते तो यह खेत में गाईयों को चरने के लिए छोड़ देते विए गाईयों को रोक अपितू कहते थे खाने वाला राम, खिलाने वाला राम, तो रोकने वाला का क्या काम? चलिए कथा में आगे बढ़ते हैं। मर्ग बराह आधी जीवों से खेत की रखवाली कर रहे थे सैनिक जन इन्हें बंदी बनाकर चंडी का मंदिर में ले गए तदंतर उन चारों ने बिधी पुर्वक उनको श्नान कराया विभिन प्रकार के बस्त्र अभुष्णों चंदन माला और तिलक आधी से विभूसित कर अच्छी तरह भोजन कराया फिर धूप दीप माला आधी उपहार समागरी सहित बलिदान की बिधी से भरत जी को मा भद्रकाली के सामने नीचा सिर करके बिठा दिया जड़ भरत जी ने माता जी को मनहिमन प्रणाम किया वह सिर्नवाकर सांथ चित से बैठ गए इसके अंकर कुकर्म देखकर मा भद्रकाली मूर्ती तोड़ कर प्रकट हुई उन्होंने क्रोध से भीषन अठास किया और उचलकर उस खड़क से ही उन सारे पापियों के सिर उड़ा दिये तथा मस्तक की गेंद बना कर खेलने लगी ज्यानी भगतों की रच्छा के लिए स्थास की ओर जा रहे थे दोस्तों स्मरन रहे कि राजा रहुगन वही हिरनी थी जिसका बच्चा नदी में बह गया था रास्ते में पालकी उठाने वाला एक कहार भाग गया तो बाकी तीन कहार जर्भरत को पकड़ लाए उन्होंने पालकी उठाई संपून भरत खंड के राजा जो स्वयम अनेकों बार पालकी में बैठे थे आज पालकी उठा रहे थे अपनी प्रारब्द भुगत नहीं पड़ती है प्रहु के ध्यान में निमगर भरत जी की अनोखी दसा थी वह कभी ब्याकूल हो रोते थे तो कभी मन ही मन भगवान के दर्सन कर हशने लगते थे रा सेवक तू तो जीते जी ही मरा हुआ है तुझे कुछ भाव ही नहीं है ठीक से चल बरना मैं तुझे दंड दूँगा जलभरत ब्रह्म ज्यानी थे कोधित राजा पर उन्हें दया आई कि ज्यान लेने की इच्छा से जाते हुए राजा अहंकार से कितने भरे हुए हैं दीन जी ने कहा राजन केवल मैं ही नहीं सारा जगत हीं जीते जी मृत्चा है इसमें हर सरीर सव के समान है सत्य तो केवल परमात्मा ही है व्यभारिक दृष्टी से ही भेद है आत्मिक दृष्टी से तुम और मैं एक ही हैं सरीर को सक्ती देता है मन और मन को बुद्धी स्रीहरी परमात्मा ही है राजन हर जीव में परमात्मा है यही सोच कर मैं चीटी का भी खयाल करते हुए इस प्रकार छलांग लगाते हुए चलता हूँ जडभरत के ऐसे बिद्धोता पुर्ण कथन सुनकर राजा रहुगन अचमभित रह गए सोचने लगे कि यह कोई पागल अब वह राजा जडभरत की बंदना कर रहा था भरतजी तो सच्छे संद थे अपमान वह समान दोनों में ही वह समान रहे राजा रहुगन के सभी प्रश्नों के उद्तर दे कर उन्होंने उसे ब्रह्मग्यान दिया राजन इस मन को प्रमात्मा में लगा दो मन के सुधरने पर ही जगत सुधरता है इस मन को मिर्ग बल में लगने के कारण ही मुझे बार बार जन्म लेना पड़ा तुम मन को दंड दोगे तो यम्राज तुम्हें दंड नहीं देंगे संसार को स्वप्नवत जानों और मन को सुधिक करने के लिए संतों का समागम करो सत्संग से ज्यान क परमात्मा से सुरू हुई है और इस मार्ग की अंतिम अवधी भी परमात्मा ही है दोस्तों जडवरत जी का चरित्र हमें यह सिछा देता है कि मन की आसक्तियां ही बार बार जन्मरन में लाती है आसक्ति ही दुख देती है जन्मरन के चक्र में फसा देती है गुरु भगवा आस्तरीत अनन्य भगतों की सरन ले लेते हैं उनके पास अविध्या ठहर नहीं सकती फिर भरत जी ने प्रभु का ध्यान करते हुए अपना सरीर त्याग दिया तो दोस्तो यह थी कथा स्रीमत भागबत पुरान में वर्नित जड़ भरत जी की उमीद करते हैं फ्रेंट्स आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना मत भूलिएगा और दोस्तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बताएगे टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं तो आप अपने सवाल हमें कमेंट्स करके जरूर पूछिए